हेलो दोस्तों, आपका एग्रीकल्चर स्टडी बीके में स्वागत है। तो आज है हमारी जो आपकी अर्थशास्त्र की वीडियो नंबर 2, और इस वीडियो से जो पहले हमने 50 क्वेश्चन आपको करा दिए थे, और ये वीडियो जो आपकी UPSSSC जो AGTA है उसके लिए जो ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। अगर आपकी इकोनॉमिक्स अगर कोई दूसरे एग्जाम में पूछी जाती है तो उसके लिए भी ये महत्वपूर्ण है। तो यहाँ से जो आपके 5 नंबर जो है 5 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और 5 नंबर के क्वेश्चन होंगे। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाते हैं क्योंकि इनके साथ साथ हम जो है आपको कुछ जो सापेक्ष में इसके विस्तार से कुछ डिटेल है उसे भी हम यहाँ पर कराएंगे। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, और वीडियो अच्छी लगती हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को भी अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें जिससे आपके दोस्तों को भी हेल्प मिल सके। और हम इस पर जो आपका AGTA का जो कंप्लीट जो सिलेबस है वो हम टॉपिक्स वाइज मतलब सिलेबस के अकॉर्डिंग ही पूरा यहाँ पर कंप्लीट कराएंगे। तो फिर देर ना करते हुए हम करते हैं प्रश्न नंबर 51 से शुरू। तो प्रश्न नंबर 51 है, कृषि और प्रसंस्करण खाद्य उत्पादन निर्यात विकास प्राधिकरण जिसे एपीडा का जो एपीडा भी बोला जाता है, इसका जो ग्रून कब किया गया था, मतलब इसकी शुरुआत कब की गई थी? तो आपकी 1968 में जो है इसकी जो ग्रून मतलब स्थापना की गई थी। तो इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब इसके कुछ बारे में देख लेते हैं। तो भारत में कृषि उद्योग के निर्यात के विकास के लिए वर्ष 1986 में एपीडा का गठन किया गया था। तो एपीडा जो है ये है आपके कृषि और प्रसंस्करण खाद्य उत्पादन निर्यात, तो ये आपका एपीडा हो जाता है। और इसका मुख्य कार्य निर्यातकों के रूप में लोगों का पंजीकरण करना है और अनुसूचित उत्पादकों के लिए मानकों एवं विशेषताओं को तय करना है और निरीक्षण करना, आंकड़े एकत्र करना और निर्यातकों को जानकारी और प्रशिक्षण एवं सलाहकार से सेवा प्रदान करना जो है इसका एपीडा का कार्य हो जाते हैं। देखते हैं प्रश्न नंबर 52। तो 52 क्वेश्चन हो जाता है आपका WTO को जो है WTO, तो ये हो जाता है आपका विश्व व्यापार न्याय सांख्यिकी समीक्षा 2023 के अनुसार भारत का वैश्विक जो आपका व्यापार है वो नित्य कौन सा मतलब कैमे नंबर का हो जाता है, तो वो आपका हो जाता है, अगर नंबर की बात करें तो इसमें हो जाता है 18वें नंबर का। तो WTO जो हो जाता है विश्व व्यापक सांख्यिकी समीक्षा के अनुसार जो है वैश्विक व्यापार कितने का हो जाता है 18वें स्थान पर है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। बात करते हैं प्रश्न नंबर 52 की। 52 है कि कृषि नियत नीति 2018 के उद्देश्य निम्न में से क्या है, तो इसमें से बताना कौन से उद्देश्य हैं। तो इसमें से जो है वर्ष 2022 तक कृषि को मौजूदा 30 अरब डॉलर से बढ़ाकर 60 अरब डॉलर करना तथा एक टिकाऊ व्यापार नीति के माध्यम से 100 अरब डॉलर तक पहुंचाना। तो बिल्कुल सही बात है, क्योंकि जो कृषि का जो निर्यात नीति थी 2018 की, उसमें 30 अरब से 60 अरब तक डॉलर पहुंचाना था और इसकी 100 अरब डॉलर तक जो है इसके माध्यम व्यापारी नीति को पहुंचाना था। तो पहला सही हो जाएगा। दूसरा बात करें तो निर्यात किए जाने वाले कृषि उत्पादकों में विविधता लाना तथा उनके लिए एक नए बाजार का तानाशाह करना, तो ऑप्शन बी भी सही हो जाता है। बात करें तीसरे की तो ये हो जाता है स्वदेशी नवीन जैविक स्थानीय प्रजाति पारंपरिक एवं गैर पारंपरिक कृषि उत्पादकों के निर्यातों को बढ़ावा देना है। तो ऑप्शन नंबर इसका डी आंसर सही हो जाएगा, क्योंकि सारे ऑप्शन सही हैं ये। बात करते हैं आगे प्रश्न नंबर 54 की बात करें हम तो प्रश्न नंबर 54 जो हो जाएगा आपका काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है, तो इसे थोड़ा जूम आउट कर लेते हैं। तो यहाँ से देखेंगे हम प्रश्न नंबर 54। 54 की विश्व व्यापक संगठन WTO द्वारा परिभाषित निम्न में से सब्सिडी पर विचार कीजिए। पहला, ग्रीन बॉक्स सब्सिडी व्यापार में विकृत उत्पन्न नहीं करती और न्यूनतम बिक्री उत्पन्न करती है। WTO द्वारा इस पर कोई प्रतिबंध नहीं लगाया जाता, मतलब यहाँ से सब्सिडी मिलती है और उस पर कोई प्रतिबंध नहीं लगाया जाता। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। बात करें बी, तो बी में है आपका अंबर जो बॉक्स सब्सिडी कृषि उत्पादकों के व्यापार में जो विसंगतियां उत्पन्न करती है और इसमें सरकार द्वारा प्रदत्त सभी छुट्टियां शामिल होती हैं, जैसे न्यूनतम सामर्थ्य मूल्य MSP हो जाता है, बिजली सिंचाई आदि हो जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी भी सही है। बात करें सी की तो ये हो जाता है शर्त के साथ अंबर बॉक्स सब्सिडी के ब्लू बॉक्स सब्सिडी के नाम से भी जाना जाता है। जो अंबर बॉक्स सब्सिडी है उसे ब्लू बॉक्स सब्सिडी के नाम से भी जाना जाता है और ये सब्सिडी कृषि उत्पादकों के व्यापार में बिक्रीकृत कमी लाने के शर्त पर प्रदान करती हैं। तो ऑप्शन सी भी सही हो जाता है। तो इसके ऑप्शन नंबर चारों सही हो, मतलब तीनों सही हो जाते हैं। ऑप्शन नंबर इसका डी आंसर हो जाता है। बात करते हैं आगे प्रश्न नंबर 55 की। तो प्रश्न नंबर 55 है कि वैश्विक बाजार में किन नाम या ब्रांड के तहत भारतीय कपास को निर्यात करने की पहल की गई है। मतलब ऐसा कौन सा वैश्विक बाजार है जिसमें जो कपास की मांग है उसके ब्रांड से जो है पहल की गई है, मतलब ब्रांड नाम से जो है उसके ब्रांड के तहत जो भारतीय कपास के निर्यात किया गया। तो वो कौन सी हो जाती है, तो वो आपकी हो जाती है कस्तूरी कॉटन। तो कस्तूरी कॉटन हो जाती है ऑप्शन नंबर डी इसका। तो 2020 में द्वितीय विश्व कपड़ा दिवस के अवसर पर केंद्रीय कपड़ा मंत्रालय द्वारा भारत भारतीय कपास के निर्यात हेतु जो कस्तूरी ब्रांड को जो है लॉन्च किया गया था। तो किसके लिए 2020 में किया गया था? कस्तूरी ब्रांड को लॉन्च किया गया था। किसके द्वारा? तो ये हो जाता आपका केंद्रीय कपड़ा मंत्रालय के द्वारा। बात करें प्रश्न नंबर 56 की, 56 है कि भारत द्वारा आयातित कृषि जिसमें पिछले 5 वर्ष में निम्नलिखित में से किसी एक का मूल्य के आधार पर अधिकतम आयात रहता है। तो किसके पर रहता है यह आयात? तो वनस्पतिक तेलों पर जो है ये आपका जो 5 वर्षों में जो होता है एक का मूल्य के आधार पर जो है अधिकतम आयात इस पर रहता है। किस पर? वनस्पतिक तेल पर। इसके ऑप्शन में देखते हैं कुछ। तो यहाँ पर जो है भारत द्वारा पिछले 5 वर्षों में मूल्य के संदर्भ में सबसे अधिक आयात वानस्पतिक तेल पर हुआ है। तो सबसे ज़्यादा किस पर हुआ 5 वर्षों के अंदर अंदर? तो वानस्पतिक तेल पर। भारत अपने खाद्य तेल की खपत हेतु 70% आयात पर निर्भर है। पिछले 5 वर्षों में जो है मूल्य के आधार पर दलहन का दूसरा सबसे अधिक आयात हुआ है। तो 5 वर्षों में देखा जाए पिछले में तो उनमें अब जो दूसरे नंबर पर खपत हुआ, पहले नंबर पर तेल हुआ है, दूसरे पर हुआ है आपकी दलहनी फसलें, मतलब जैसे दाल वाली होगी, चने हो गए, दाल होगी, मसूर होगी, ये हो जाती हैं। बात करते हैं आगे प्रश्न नंबर 57 की। तो 57 है कि भारत में कृषि उत्पादनों के बाजार को किसके अधीन विनिमय किया जाता है? जो भारत में कृषि उत्पादक हैं उनमें जो है किस बाजार के अधीन विनिमय किया जाता है? तो वो आपका किया जाता है राज्य द्वारा अधिनियमित कृषि उत्पादक विपणन समिति। ऑप्शन नंबर बी आंसर इसका सही हो जाएगा। तो भारत में कृषि उत्पादक के बाजार को राज्य द्वारा अधिनियम जो कृषि उत्पादक विपणन समिति जिसे APMC भी बोला जाता है, इसके द्वारा अधिनियम किया जाता है। बात करें आगे प्रश्न नंबर 58 की। तो प्रश्न नंबर 58 है कि राष्ट्रीय कृषि विकास योजना लागू की गई थी। जो राष्ट्रीय कृषि विकास योजना है वो कब लागू की गई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन जो है पूछा जाता है कि राष्ट्रीय कृषि विकास योजना कब लागू की गई थी? तो 2007 और 8 में जो है इसे लागू किया गया। तो ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा। अब देख लेते हैं इसके ऑप्शन में। तो राष्ट्रीय कृषि विकास योजना 18/9/2007 को लागू की गई थी। 11वीं पंचवर्षीय योजना के प्रारंभ में होने वाली 25,000 करोड़ रुपए की यह योजना कृषि मंत्रालय के कृषि तथा सहकारिता विभाग द्वारा चलाई गई थी, जिसमें कि 100% केंद्रीय सहायता स्कीम थी। मतलब ये जो चलाई गई थी पंचवर्षीय योजना जो कि 11वें नंबर की थी, उसमें जो 2500 करोड़ की जो है इसमें कृषि मंत्रालय द्वारा जो है इसमें ऋण दिया गया था, जिससे जी इसकी जो आपकी केंद्रीय सहायता स्कीम थी 100% सुनिश्चित थी। अब इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अब देख लेते हैं आगे प्रश्न नंबर 59। तो 59 है आपका, 59 की बात करें तो 59 में है आपका कृषि श्रमिक सामाजिक सुरक्षा योजनाओं के संदर्भ में निम्नलिखित में कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन है, आपको यहाँ से बताना। पहला है कि यह पेंशन तथा बीमा लाभ उपलब्ध कराती थी। जो कृषि श्रमिक सामाजिक सुरक्षा योजना थी यह पेंशन और बीमा लाभ उपलब्ध कराती थी। तो ये आपका जो हो जाएगा सही हो जाएगा, क्योंकि जो कृषि श्रमिक सामाजिक जो सुरक्षा योजना थी यह पेंशन भी और बीमा भी दोनों को जो है लाभ उपलब्ध कराती थी। आप बात करें अगले, यह आवासीय सुविधाएं उपलब्ध कराती थी, तो ये आवासीय सुरक्षा उपलब्ध नहीं कराती थी। अब तीसरा है ऑप्शन, इनमें जो है 18 से 50 वर्ष के कृषि श्रमिक लाभकारी थे। हाँ, तो इसमें जो है 18 से जो 50 वर्ष की आयु थी उनके लिए जो है ये श्रमिक लाभकारी थे। तो ऑप्शन नंबर इसका सी आंसर सही हो जाता है। तो यहाँ से अब हम इसके कुछ बारे में देख लेते हैं कुछ डिटेल से कि ये योजना है क्या इसके बारे में। तो यह कृषि श्रमिक सामाजिक सुरक्षा योजना जो 18 से 50 वर्ष के कृषि श्रमिकों के लिए लाई गई थी, जिसके अंतर्गत 30 करोड़ कृषि श्रमिकों को लक्षित किया गया था। तो कितने? 30 करोड़ को। और 60 वर्ष की आयु के पूर्व प्राकृतिक दुर्घटना मतलब मृत्यु दुर्घटना और मृत्यु घटना होने अथवा आंशिक या स्थायी असामर्थ्य की स्थिति में धारक अथवा उसके नामित को 20,000 से 50,000 रुपये की एक मुक्त सहायता राशि का प्रावधान था। और 60 वर्ष की आयु के पश्चात धारकों के लिए मासिक पेंशन की व्यवस्था थी। इस योजना के अंतर्गत ये किया गया था। तो इस योजना का उद्देश्य क्या था? 30 करोड़ तो श्रमिकों को लक्षित था इसमें, और 7 वर्ष की आयु से जो है, अगर 7 वर्ष मतलब 60 वर्ष की आयु है, अगर उससे पहले मृत्यु दुर्घटना या मृत्यु घाट हो जाती है तो आंशिक रूप से उन्हें असमर्थ की स्थिति धारक थी। और इसमें 20,000 से लेकर 50,000 तक की एकमुश्त राशि दी जाती थी। और ये योजना जो है 60 वर्ष की आयु के पश्चात धारक को जो है मासिक पेंशन के रूप में जब 60 साल पूरी हो जाती तो उसके बाद जो उन्हें पेंशन आनी शुरू हो जाती थी। तो ये हो जाती है आपकी ऑप्शन नंबर इसका सी आंसर था।
अब देख लेते हैं प्रश्न नंबर 60 की। 60 की बात करते हैं, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना लॉन्च की गई थी। तो सबको पता होगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और एग्जाम में पूछा जाता है। तो ये जो की गई थी वो की गई थी आपकी 18 फरवरी 2016 को जो है इसकी जो योजना है वो लॉन्च की गई थी। तो ऑप्शन नंबर इसका सी आंसर हो जाएगा। अब देख लेते हैं यहाँ से प्रश्न नंबर 61। तो 61 है आपका कि पीएम कुसुम योजना के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला हो जाता है आपका कि इसका उद्देश्य सिंचाई के लिए किसानों की मानसूनी पर निर्भरता कम करना है। तो ये आपका देखते हैं नहीं, तो ये हो जाता है गलत। इसका उद्देश्य किसानों को डीजल और केरोसिन पर निर्भरता समाप्त करना तथा पंप सेटों को सौर ऊर्जा से जोड़ना था। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, बिल्कुल सही है। तो ये 18-19 में प्रधानमंत्री कुसुम योजना की घोषणा की गई थी और इस योजना के तहत किसानों को डीजल और केरोसिन पर निर्भरता समाप्त करके पंप सेटों को सौर ऊर्जा से जो है जोड़ने का लक्ष्य रखा गया था। क्या रखा गया था, लक्ष्य क्या था? तो पंप सेटों को जो है सौर ऊर्जा से जोड़ने का लक्ष्य इसे रखा गया था, कुसुम योजना का उद्देश्य था। बात करते हैं प्रश्न नंबर 62 की। तो प्रश्न नंबर 62 है, तो यहाँ से 62 देख लेते हैं। तो निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पर विचार करना है कौन कौन से यहाँ पर सही हो जाते हैं। तो पहला क्वेश्चन है आपका, भारत में बृहद सिंचाई योजना के तहत खेती योग्य कमांड क्षेत्र 12,000 हेक्टेयर से अधिक है। तो ऑप्शन पहला हो जाता है, तो ये हो जाता है गलत आपका। भारत में मध्यम सिंचाई योजना के तहत 2000 से लेकर 10,000 हेक्टेयर कमांड होता था, तो सही हो जाता है। बात करते हैं तीसरे, लघु उद्योग योजना के तहत कमांड जो है क्षेत्र 2000 से हेक्टेयर से कम होता था, तो ये भी आपका सही हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसमें सही हो जाएगा। अब कुछ इसके बारे में देख लेते हैं हम यहाँ से। तो ये है आपका इस योजना का जो है, इस योजना आयोग द्वारा भारत में सिंचाई परियोजनाओं का वर्गीकरण निम्न रूप से किया गया था। जो बृहत सिंचाई परियोजना है वो जो है 10,000 हेक्टेयर से अधिक कमांड क्षेत्र में होती है। जो बृहद सिंचाई योजना होती है वो आपकी 10,000 हेक्टेयर से अधिक कमांड क्षेत्र पर की जाती है। मध्यम सिंचाई परियोजना जो 2000 से लेकर 10,000 हेक्टेयर कमांड होगी उसे मध्य सिंचाई परियोजना। अब लघु सिंचाई परियोजना जहाँ की 2000 हेक्टेयर से कम कमांड क्षेत्र है तो वहाँ पर होती है लघु सिंचाई योजना। अब देखते हैं प्रश्न नंबर 63 की बात करें तो 63 आपका कि मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना कब शुरू की गई थी। जो मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना है कार्ड वो कब शुरू की गई थी? 2015 में जो है इसकी शुरुआत की गई थी। कहाँ से? राजस्थान से शुरू की गई थी। और इसे ढेर मिट्टी के पोषण तत्वों की जो है पदार्थों की जांच करना, उत्पादक को बढ़ाना था। किसका? मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना का 2015 में शुरू हुई थी। उद्देश्य क्या था? जो मिट्टी में पोषक तत्व है उनकी जांच के लिए उत्पादकों को बढ़ाना था।
बात करते हैं आगे प्रश्न नंबर 64 की। तो प्रश्न नंबर 64 है कि राष्ट्रीय सतत कृषि योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? जो राष्ट्रीय सतत कृषि योजना है इसका उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य था बंजर भूमियों को खेती योग्य बनाना, नहीं जी। और किसानों की कृषि उपकरणों को खरीद हेतु सस्ता लोन प्रदान करना, तो नहीं जी। तो स्थान विशिष्ट एकीकृत मिश्रित कृषि प्रणाली को बढ़ावा देकर कृषि की जो अधिक उत्पादक, टिकाऊ, लाभकारी एवं जलवायु लचीला बनाना था। ऑप्शन नंबर इसका सी आंसर हो जाएगा। देखते हैं आगे प्रश्न नंबर, इसके कुछ ऑप्शन में देख लेते हैं। ऑप्शन सी तो सही है खैर। और राष्ट्रीय सतत कृषि मिशन 2014-15 से शुरू किया गया था। इसका उद्देश्य था मिश्रित कृषि प्रणालियों को बढ़ावा देना, जैसे कि उत्पादकता, टिकाऊ, लाभकारी और जलवायु लचीला बनाना था। देखते हैं प्रश्न नंबर 65 की। तो 65 है आपका, भारत में हरित क्रांति की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना में हुई थी? तो जो भारत में जो हरित क्रांति आई थी वो किस समय आई थी, जो कि हरित क्रांति के जो है शुरुआत की गई थी, तो वो थी आपकी तृतीय जो है आपकी पंचवर्षीय योजना में आई थी। तो भारत में कृषि उत्पादकता बढ़ाने के लिए डॉक्टर MS Swaminathan की अध्यक्षता में तृतीय पंचवर्षीय योजना के दौरान हरित क्रांति की शुरुआत की गई थी। तो कौन सी पंचवर्षीय योजना थी? तीसरी। अब आगे बात करते हैं प्रश्न नंबर 66। 66 की उत्तर प्रदेश में बात करें प्रश्न नंबर 66 की। 66 की उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किसान बही योजना कब प्रारंभ की गई थी? तो आपकी 1992 में जो है आरंभ की गई थी। तो ये किसान बही की शुरुआत की गई थी। ऑप्शन नंबर इसका सी आंसर हो जाता। बात करते हैं 67 क्वेश्चन की। 67 की बात करें हम तो 67 जो क्वेश्चन हो जाता है आपका, यहाँ थोड़ा उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा 67 क्वेश्चन आपका, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किसान मित्र योजना की शुरुआत की गई थी। तो वो की गई थी आपकी 18 जून 2001 को जो है जो आपकी किसान मित्र योजना है इसकी शुरुआत की गई थी। तो प्रदेश स्तर पर किसान के सभी तरह की जानकारी उपलब्ध कराने हेतु प्रत्येक 5 पंचायत में किसान मित्र नियुक्त करने हेतु किसान मित्र योजना 18 जून 2001 को शुरुआत की गई थी। अब देखते हैं आगे प्रश्न नंबर 68 क्वेश्चन की। तो 68 क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में जो उत्तर प्रदेश बीज नियम का गठन कब किया गया था? जो उत्तर प्रदेश में बीज नियम है इसका जो गठन है कब किया गया था? तो 15 फरवरी 2005 को जो है इसका गठन किया गया था। Option number C. तो प्रदेश में किसान की उचित मूल्य पर प्रमाणित बीज उपलब्ध कराने हेतु 15 फरवरी 2002 को कंपनी अधिनियम के तहत उत्तर प्रदेश बीज नियम का गठन किया गया था। बात करते हैं आगे प्रश्न नंबर 69 की, एकीकृत बागवानी विकास मिशन कब शुरू किया गया था? जो एकीकृत बागवानी विकास मिशन है वो कब शुरू किया गया था? तो आपका 2014 और 15 में इसकी शुरुआत की गई थी। ऑप्शन नंबर बी आंसर इसका हो जाता है। तो बागवानी के एकत्रीकरण विकास के लिए मिशन, जो एकीकृत बागवानी विकास मिशन है वो फलों, सब्जी, जड़ और कंद फलों, मशरूम, मसाले, फूलों, सुगंधित पौधे, नारियल, काजू आदि कब करने वाले उद्देश्य से 2014-15 में दौरान केंद्र प्रायोजित जो है योजना शुरू की गई थी। तो किसके तहत की गई थी? तो ये थी आपकी जैसे मसाले हो गए, फूलों को हो गए, सुगंधित पौधे हो गए, नारियल हो गए, काजू हो गए, तो इनके लिए शुरू की गई थी। अब देख लें प्रश्न नंबर 70। 70 की बात करें तो 70 है आपका क्रेडिट कार्ड, मतलब इनमें से सुमेल मिलाना है। तो क्रेडिट कार्ड जो है इसकी स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी आपकी 1998 क्रेडिट कार्ड की। तो ये हो जाता पहले का दूसरा। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक मतलब नाबार्ड, तो ये हुई थी 1982 में। तो ये आपको सबको पता होगा कि नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी, तो 1982 में जो है इसकी स्थापना हुई थी। बात करते हैं आगे तीसरे की। तो तीसरा प्रधानमंत्री संपदा योजना। तो प्रधानमंत्री संपदा योजना है वो कब की गई थी? तो आपकी जो है 2017 में। प्रधानमंत्री अन्नदाता जो संरक्षण योजना है वो कब की गई थी? तो 2018 में। तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाता है दूसरा सही। देख लो इसमें, तो पहले का दूसरा, बी का पहला और सी का चौथा, सी का तीसरा, डी का चौथा। अब आगे देखते हैं हम इसके बारे में, ये सेम दी हुई है, आप यहाँ से देख लेंगे। बात करते हैं प्रश्न नंबर 71 की। 71 है कि भारत में प्रचलित कृषि क्रांति को सम्मिलित कीजिए। तो इनमें से क्रांति बतानी है कौन सी किससे संबंधित है। और हम आपको यहाँ पर बता दें कि आपसे जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उलझाने के लिए। तो यहाँ से आप बताते हैं पीली क्रांति किससे संबंधित है। तो पीली क्रांति हो जाती है आपकी, जो पीली क्रांति है सबको पता होगा किससे हो जाती है, तिलहन उत्पादन से। गुलाबी क्रांति किससे हो जाती है? तो गुलाबी क्रांति जो होती है आपकी वो प्याज उत्पादन से हो जाती है। श्वेत क्रांति किससे होती है और लाल क्रांति, श्वेत क्रांति किससे होती है? तो ये होती है आपकी दूध से, और लाल क्रांति आपकी टमाटर से होती है। तो इसका ऑप्शन देख लेंगे, पहले का दूसरा, तो पहले का दूसरा किस में है, सिर्फ एक ऑप्शन में सही है, तो यहाँ बी ऑप्शन सही हो जाएगा। बात करते हैं आगे प्रश्न नंबर 72 की। तो 72 है कि सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। तो खाद्य उत्पादन में वृद्धि जो होती है किससे होती है खाद्य उत्पादन में? तो हरित क्रांति से, तो पहला सही हो जाता है। दुग्ध उत्पादन किससे हो जाता है? श्वेत क्रांति से, अभी पीछे बताया। मत्स्य पालन किससे हो जाता है? नीली क्रांति से। और उर्वरक किससे हो जाता है? तो भूरी क्रांति से। तो इसका ऑप्शन देख लेंगे, पहले का ए का पहला और बी का तीसरा, तो पहला नंबर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आंसर सही। बात करते हैं आगे, यहाँ पर आप देख लेंगे। बात करते हैं 71 क्वेश्चन की। तो 71 है कि इंद्रधनुषीय क्रांति का संबंध है, इंद्रधनुषीय जो क्रांति है उससे संबंधित किसका हो जाता है? तो आपका हरित क्रांति का भी, श्वेत क्रांति और नीली क्रांति, उपरोक्त सभी हो जाते हैं, ऑप्शन नंबर डी इसका सही होता है। इसका और कुछ सारांश देख लेते हैं। देश के सभी प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप से कृषि क्षेत्रों में आई विभिन्न क्रांतियां जैसे हरित क्रांतियां, श्वेत क्रांतियां, पीली क्रांतियां, नीली क्रांतियां, लाल क्रांतियां, सुनहरी क्रांतियां, भूरी क्रांतियां, रजत क्रांतियां, अंडा उत्पादन को समग्र रूप से इंद्रधनुषीय सतरंगी क्रांति भी कहा जाता है। तो इसके इंद्रधनुषीय को जो है सतरंगी क्रांति भी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर इसका डी आंसर सही हो जाएगा। बात करते हैं 74 क्वेश्चन की। 74 है, हरित क्रांति का सबसे अधिक प्रभाव महसूस किया जाता है, तो किस पर किया जाता है? वो गेहूं के उत्पादन में जो है किया जाता है, ऑप्शन नंबर ए। तो हरित क्रांति की शुरुआत 1966 से 67 में प्रारंभ हुई थी। भारत में हरित क्रांति के प्रणेता कौन है? Doctor M.A. Swaminathan. Bharat में हरित क्रांति का प्रभाव गेहूं में जो है मैक्सिकन प्रजाति कुछ हद तक धानों की खेती में भी पड़ता है। बात करते हैं आगे प्रश्न नंबर 75 की। तो 75 है कि लघु कृषक विकास योजना का आरंभ कब किया गया था? तो 1971 में जो है लघु कृषक विकास योजना का आरंभ किया गया था। तो इसमें देख लेते हैं हम, लघु कृषक विकास योजना 1971 में आरंभ किया गया था। यह कार्यक्रम छोटे एवं सीमांत किसानों के मूल्यांकन एवं अध्ययन के लिए प्रसिद्ध प्रारंभिक तौर पर असम के कामरूप जिले में आरंभ किया गया था। वर्ष 1980 में इस कार्यक्रम का विलगन एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम जिसे IRDP में जो है कर दिया गया है। तो इसका ऑप्शन हो जाता है आपका बी आंसर। बात करते हैं आगे प्रश्न नंबर 76 की। 76 है कि हरियाली कार्यक्रम का संबंध है, जो हरियाली कार्यक्रम है उसका संबंध किससे हो जाता है? तो आपका हो जाता है जल संचय प्रबंधन के समर्थन से हो जाता है हरियाली कार्यक्रम का संबंध। यहाँ पर देख लेंगे, हरियाली कार्यक्रम की शुरुआत ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा 27 जनवरी 2005 को, कब? 27 जनवरी 2005 को जो है इस कार्यक्रम के अंतर्गत समेकित बंजर भूमि विकास कार्यक्रम जिसे IWDP सूखा जो प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम का मसूरी विकास कार्यक्रम के नियंत्रित किए गए हैं।
बात करते हैं आगे प्रश्न नंबर 77 की। 77 है कि राष्ट्रीय विशेष कृषि उपज योजना मुख्य रूप से संबंधित है, किससे हो जाती है? जो राष्ट्रीय विशेष कृषि उपज योजना है वो किससे संबंधित है? तो वो निर्यात योग्य कृषि उत्पाद से उत्पादन से जो है उत्पाद से हो जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर सही हो जाता है। तो विशेष कृषि उपज योजना की शुरुआत मोहन सिंह सरकार द्वारा, जो कि मनमोहन सिंह द्वारा जो है इसकी शुरुआत की गई थी। इसका योग्य खाद्यान्न को बढ़ा देने के लिए की गई थी। इस योजना की घोषणा विदेश व्यापार 2004 और 9 के तहत की गई थी। इस योजना के तहत फलों, सब्जी, फूलों, मूल्यांकन संवर्धित उत्पादों के निर्यात को प्रोत्साहन दिया जाता है। तो यहाँ से ऑप्शन डी सही हो जाएगा। बात करते हैं 78 क्वेश्चन की। तो फसल बीमा निम्न में से किसके एकाधिक में आती है, मतलब किसके अंडर में आती है? तो ये जनरल इंश्योरेंस कंपनी है। कौन सी? General insurance company. तो ऑप्शन नंबर इसका सी आंसर सही हो जाएगा। तो यहाँ पर देख लें, फसल बीमा योजना हेतु जो राष्ट्रीय किसान बीमा सॉरी कृषि बीमा कंपनी की स्थापना की गई थी। इसका स्थापना से पूर्व फसल बीमा योजना जनरल इंश्योरेंस कंपनी द्वारा किया गया था। बात करते हैं 79 क्वेश्चन की। तो ये हो जाता है 79 क्वेश्चन जो आपका राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना लागू की गई थी। जो राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना वो कब लागू की गई थी? अक्टूबर 1999 में जो है इसकी शुरुआत लागू की गई थी। तो ऑप्शन नंबर ए सही है। तो यहाँ पर राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना जिसे NAIS वर्ष 1999 से 2000 के रबी के मौसम में लागू की गई थी। यह एक फसल बीमा योजना है जिसके अंतर्गत प्राकृतिक अपवादा, कृमियों एवं रोगों से फसलों को नष्ट होने पर बीमा कवरेज के रूप में जो है कृषि करों को वित्तीय सहायता प्रदान करता है। मतलब यहाँ पर जो है जो आपके कृमि एवं रोगों को फसलों को नष्ट करने से जो है कवरेज बीमा होता है उसे करा लेना चाहिए। तो बात करते हैं आगे प्रश्न नंबर 80 की। तो 80 है प्रधानमंत्री किसान कृषि सिंचाई योजना के बारे में निम्न में से कौन सा गलत हो जाता है? तो आपका हो जाता है कुओं का निर्माण जो होता है ये गलत हो जाता है, क्योंकि जल निकायों की मरम्मत पर एवं नवीनीकरण भी होता है, जल भ्रतों के पुनर्भरण को भी वृद्धि होता है। डी है बड़ संचलन संरचना का भी निर्माण होता है। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। जुलाई 2015 में हर खेत को पानी के आदर्श वाक्य के साथ शुरू किया गया। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजनाओं के सुनिश्चित सिंचाई के साथ खेती वाले क्षेत्र का विस्तार करना, पानी के बर्बादी को कम करना और जल उपयोग दक्षताओं को और सुधार करने के लिए किया गया था। तो इसके जो कार्यों में जो है शामिल किया गया है। अब कार्य कौन कौन से, जैसे कि नए जल स्रोत का निर्माण, पुराने जल स्रोतों को ठीक करके कारागार बनाना, जल संचय के संसाधनों का निर्माण करना, अन्य छोटे भंडारण, भूजल विकास, परंपरागत तत्वों आदि की क्षमता बढ़ाने जैसे कार्य थे इसके। बात करते हैं प्रश्न नंबर 81। 81 क्वेश्चन है कि भारत सरकार के कृषि एवं सहकारिता विभाग द्वारा रेनफेड एरिया जैसे डेवलपमेंट कार्यक्रम किस वर्ष में जो है आरंभ किया गया था? तो वो आरंभ किया गया था 2011 और 12 में जो है ये आपका कार्यक्रम चालू किया गया था। तो इसमें है वर्ष सिंचाई क्षेत्र विकास कार्यक्रम की शुरुआत 2011-12 में राष्ट्रीय कृषि विकास योजना जिसे RKVY की उपयोजनाओं के तौर पर 10,000 से पायलट प्रोग्राम के आधार पर की गई है। यह प्रोग्राम विशेष रूप से छोटे एवं सीमांत किसानों के लिए है, जो किसानों के जीवन की गुणवत्ताओं में सुधार लाने का जो है चलन रहा है। तो ये आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा इसका। भारत सरकार द्वारा जो कृषि एवं सहकारिता विभाग है जिसे रेनफेड एरिया डेवलपमेंट कार्यक्रम जो है किया जाता है, उसकी स्थापना 2011 और 12 में हो जाती है। बात करते हैं प्रश्न नंबर 82। 82 क्वेश्चन है कि कृषि सांख्यिकी में जो नियोजित सूचनाओं के स्रोत निम्न में से कौन सा है? तो वो स्रोत हो जाता है आपका जनगणना, नमूना सर्वेक्षण, खाता वही में उत्पादक लेखन और राज्य और सहकारी कृषि उद्यमों द्वारा प्रस्तुत आवधिक एवं वार्षिक रिपोर्ट। तो ऑप्शन नंबर इसका डी आंसर सही, सॉरी ई आंसर हो जाएगा। बात करते हैं आगे प्रश्न नंबर 83 क्वेश्चन की। यह कृषि सांख्यिकी में अग्रणी सूचनाओं में किस शामिल किया जाएगा? तो उसे शामिल किस में किया जाएगा? तो वो किया जाएगा आपका इन सभी पॉइंटों में। अभी क्वेश्चन क्या है रिपीट हो गया। बात देखते हैं 84 क्वेश्चन की। 84 है कि कृषि सांख्यिकी में शामिल प्रमुख कार्य निम्न में से कौन सा करता है? तो वो करता है आपका आंकड़ों का संग्रहण, प्रसंस्करण एवं विश्लेषण, कृषि उत्पादकों के लिए वार्षिक एवं दीर्घकालीन योजनाएं तैयार करने सहायता प्राप्त करना, सी है उत्पादन में लागत, इनपुट आउटपुट अनुपात, विपणन परिवर्तन, मार्केटिंग विस्तार है। ऑप्शन नंबर इसका डी आंसर हो जाएगा सभी। बात करते हैं 85 क्वेश्चन की। 85 है कि श्रम बल के आंकड़ों में निम्न में से किसे शामिल नहीं किया जाता? जो श्रम बल है उसके आंकड़ों के अनुसार किसे शामिल नहीं किया जाता? तो परिवहन साधनों को जो है नहीं किया जाता। ऑप्शन नंबर डी आंसर इसका हो जाएगा। बात करते हैं 86 क्वेश्चन की। 86 की सार्वजनिक क्षेत्र के कृषि से संबंधित सूचनाओं को शामिल है। जो सार्वजनिक क्षेत्र है कृषि से संबंधित उनके सूचकांकों को शामिल किया जाता है। तो वो आपके पूंजी श्रम अनुपात, ऊर्जा श्रम अनुपात, प्रमुख लागत। ऑप्शन नंबर डी आंसर इसका हो जाएगा सही। बात करते हैं आगे प्रश्न नंबर 87 की। 87 है कि पूंजीवादी देश में कृषि सांख्यिकी के अंतर्गत क्या क्या शामिल किया जाता है? जो पंचवर्षीय देशों में जो कृषि सांख्यिकी योजना है इसके अंतर्गत जो किसे शामिल किया जाता है? तो वो आपका हो जाता है फसल मतलब कृषि फसलों का उत्पादन एवं उपज बढ़ाना, खनिज उर्वरकों का उपभोग, कृषि का मशीनीकरण, कृषि उत्पादकों की कीमतें। Option number D C sorry E answer हो जाएगा। बात करते हैं प्रश्न नंबर 88 की। तो 88 है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कृषि सांख्यिकी के आंकड़े किसके द्वारा प्रकाशित किए जाते हैं? जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कृषि सांख्यिकी है उसके द्वारा जो है किसके द्वारा आंकड़े प्रस्तुत किए जाते हैं? तो संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन द्वारा जो है इनके आंकड़े जो है कृषि सांख्यिकी को जो दिए जाते हैं। तो यहाँ से आप देख लेंगे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कृषि सांख्यिकी के आंकड़े संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन द्वारा प्रकाशित किया गया था। बात करते हैं 89 क्वेश्चन की। तो 89 क्वेश्चन है आपका यहाँ पर कि भारत में कृषि सांख्यिकी के अंतर्गत निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला, भारत में कृषि सांख्यिकी प्रणाली क्षैतिज एवं लंबवत दोनों तरह से विकृत है। तो यहाँ पर ये गलत हो जाता है, दोनों तरफ से नहीं होती। भारत में कृषि हेतु प्राथमिक आंकड़े जो प्रांतीय सरकार द्वारा एकपक्ष किए जाते हैं, नहीं जी। कृषि राष्ट्रीय कृषि मंत्रालय देश के लिए आंकड़ों को जो है समेकित करना है, तो यह भी गलत हो जाता है। राष्ट्रीय स्तर पर ऐसा कोई मंत्रालय राष्ट्रीय कृषि मंत्रालय को छोड़कर नहीं है जो अपने कामकाज के हिस्से के रूप में जो है कृषि संबंधित आंकड़े तैयार करता है। तो ऑप्शन नंबर डी आंसर सही हो जाएगा। बात करते हैं आगे प्रश्न नंबर 90 की। तो 90 क्वेश्चन है कि भारत में कृषि आंकड़ों के लिए डेटा स्रोत कौन सा है? तो डेटा स्रोत कौन सा हो जाता है? तो पशु गणना, कृषि जनगणना, समुद्री मत्स्य की जनगणना, सामान्य फसल अनुमान सर्वेक्षण। ऑप्शन नंबर डी आंसर इसका, सॉरी ई आंसर हो जाता है। बात करते हैं प्रश्न नंबर 91 की। तो 91 क्वेश्चन है आपका, सांख्यिकी के क्षेत्र में अध्ययन की सुविधाओं के लिए कितने भागों में बांटा गया है? तो इसके लिए 3 भागों में बांटा गया। अब कौन कौन से भाग हैं वो? नंबर 1 है सैद्धांतिक सांख्यिकी, दूसरा सांख्यिकी रीतियाँ, तीसरा हो जाता है व्यवहारिक सांख्यिकियों में इसे बांटा गया। तो 3 क्षेत्रों में जो है सांख्यिकी को बांटा गया। पहला सैद्धांतिक सांख्यिकी, सांख्यिकी रीतियाँ और व्यवहारिक सांख्यिकी। तो यहाँ पर ऑप्शन ए आंसर इसका सही है। बात करते हैं 92 क्वेश्चन की। 92 की सैद्धांतिक सांख्यिकी के अंतर्गत क्या शामिल किया जाता है? तो उसके अकॉर्डिंग प्रायिकता सिद्धांत जो है शामिल किया जाता है, ऑप्शन नंबर ए। यहाँ से आप देख लेंगे। अब बात करते हैं आगे प्रश्न नंबर 83 की। प्रश्न नंबर 93 क्वेश्चन है आपका, सांख्यिकी रीतियों का कौन सा क्रम सही है? तो वो क्रम कौन सा सही हो जाता है आपका? आंकड़ों का संग्रहण करना, वर्गीकरण करना, जो सारणीकरण करना, प्रस्तुतिकरण करना, विश्लेषण करना और निर्वाचन करना। तो ये आपसे जो है यहाँ के रीतियाँ हो जाती हैं। बात करते हैं आगे प्रश्न नंबर 94 की। तो 94 व्यवहारिक, एक मिनट नीचे कर लेते हैं थोड़ा, इतनी जल्दी भी क्या है। 94 क्वेश्चन की बात करें तो 94 है कि व्यवहारिक सांख्यिकी के अंतर्गत निम्न में से क्या शामिल नहीं किया जाता। तो जो है यहाँ पर व्यवहारिक के रूप में जो पुनः अनुमान है वो यहाँ पर शामिल नहीं किया जाता है। तो शामिल कौन कौन के आते हैं? तो व्यवहारिक सांख्यिकी के अंतर्गत पूर्वानुमान के शामिल नहीं किया जाता और पूर्वानुमान सांख्यिकी रीतियों के तहत शामिल किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर इसका डी आंसर हो जाएगा। बात करते हैं आगे प्रश्न नंबर 95 क्वेश्चन की। तो 95 है आपका, भारत में भारतीय सांख्यिकी सेवा का गठन कब हुआ था? जो भारत में भारतीय सांख्यिकी सेवा है इसका गठन 1961 में जो है किया गया था। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर ए आंसर सही है। बात करते हैं 96 क्वेश्चन की। 96 की केंद्रीय सांख्यिकी संगठन जिसे CSO की स्थापना कब की गई थी? तो 1951 में जो है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन की स्थापना हुई थी। तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन में जो वर्ष है 1951 में किया गया था। वर्तमान में CSO का विलयन NSO राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यक्रम में कर दिया जाता है। बात करते हैं कि प्रश्न नंबर 97 है कि भारत के अधिकतर राज्यों में सांख्यिकी संगठन कितने स्तरीय व्यवस्था पर आधारित है? तो वो आपकी 3 स्तरीय पर आधारित है। पहला कौन सा? जिले का स्तर, दूसरा संभागीयता स्तर और तीसरा है सर्वोच्च स्तर। तो ये हो जाते हैं आपके यहाँ से अधिकतर जो सांख्यिकी संगठन में जो है कितने स्तरीय हैं। बात करते हैं प्रश्न नंबर 98 क्वेश्चन की। तो 98 क्वेश्चन है कि राज्य स्तर पर सांख्यिकी समन्वय कार्य किसके द्वारा किया जाता है? जो राज्य स्तर पर सांख्यिकी है जो समन्वय कार्य किसके द्वारा किया जाता है? तो अर्थ एवं संख्या निर्देशालय द्वारा जो है ये समन्वय कार्य नहीं करती। तो यहाँ से देख लेंगे राज्य स्तर पर सांख्यिकी समन्वय कार्य राज्य सांख्यिकी ब्यूरो जिसमें आजकल अर्थ एवं सांख्य निर्देशालय कहा जाता है, ये द्वारा जो है इसके द्वारा किए जाते हैं। बात करते हैं 99 क्वेश्चन की। तो 99 क्वेश्चन है आपका कि यहाँ से देखते हैं तो जनगणना आयुक्त एवं रजिस्ट्रार जनरल कॉलेज, तो ये 1948 है। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन 1951 से, राष्ट्रीय न्यायादर्श सर्वेक्षण संगठन 1950 से, कमर्शियल इंटेलिजेंस एंड एवं जो स्टेटिसाइड्स विभाग हो जाता है यहाँ पर। ऑप्शन नंबर पहले का पहला, दूसरे का दूसरे, तीसरे का तीसरे, चौथे का चौथा। ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पर ऑल ऑफ हो जाते हैं। बात करते हैं आगे प्रश्न नंबर 100 की। तो 100 प्रश्न है आपका, एक खेत के प्रबंधन की कार्य कुशलताओं को जानने हेतु किन किन मापों का प्रयोग किया जाता है। मतलब एक ही खेत में प्रबंधन की कार्य कुशलताओं को जानने के लिए तो ये किया जाता है आपका पूंजियों के संबंधित अनुपात, आय से संबंधित, लागत से संबंधित, खेती की गहनता सूचना से। ऑप्शन नंबर डी आंसर सही हो जाएगा। तो यहाँ पर आपके जो है ये यूपी जो आपकी UPSSSC जो है यहाँ से AGTA की जो वैकेंसी आएगी उसके लिए जो है आप अच्छी तरह से तैयार करते रहें। और इससे आने वाली वीडियो में हम आपको 50 क्वेश्चन से आगे की कराएंगे। यहाँ तक आपके 100 कंप्लीट हो गए क्वेश्चन 2 वीडियो के अंदर। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो फिर इसी तरह से हम मिलते हैं अपनी अगली नेक्स्ट वीडियो में।